वेलकम फ्रेंड्स, आप सभी का बहुत बहुत हार्दिक दिल से स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में, जिसका नाम है KG FUNDA. दोस्तों, इस चैनल में हम अभी तक झारखंड जीके से कुल चार वीडियो अभी तक हमने बताया है और वो सारे चार जनजातीय के ऊपर हैं, जो सर्वाधिक जनजाति है संथाल, उरांव, मुंडा और हो जनजाति। आज हमारा जो लेक्चर है वो है खेरवार जनजाति के ऊपर है। ये लेक्चर जो है का भी अध्ययन करने के बाद जो तथ्य एग्जाम के पॉइंट से बहुत ही इम्पोर्टेंट है उसे हाईलाइट किया गया है, उसे ही हाईलाइट किया गया है। और इस वीडियो को बनाने का मकसद यही है कि आप कम समय में एक अच्छे सिलेबस को कवर कर सकते हैं, अच्छे ढंग से आप चीज़ों को समझ सकते हैं और एग्ज़ाम आप क्लियर कर सकते हैं। ठीक है, तो जो पांचवा सर्वाधिक जनसंख्या वाली जो जनजाति है वो है खरवार जनजाति। वो कौन सी जनजाति है? खेरवार जनजाति है, पांचवा सर्वाधिक जनसंख्या वाली। मुख्य संकेंद्र कहाँ है? मुख्य संकेंद्र यानी इनका निवास स्थान मुख्यतः कहाँ पे है? इनका निवास स्थान पलामू प्रमंडल में है। पलामू प्रमंडल सबसे छोटा प्रमंडल की बात करें तो पलामू प्रमंडल है। पलामू प्रमंडल में कुल तीन जिले हैं, कुल तीन जिले हैं। अगर आपको याद करना हुआ हो कि पलामू प्रमंडल की तीन जिले आप कैसे याद करें तो उसके लिए एक बहुत ही अच्छा सा ट्रिक है। देखिए, वो है P A G L A, पगला। ठीक है, पी ए से हो गया पलामू, जी से हो गया गढ़वा और ए से हो गया लातेहार। ये तीन जिले हैं पलामू प्रमंडल में, सबसे छोटा प्रमंडल है। झारखंड में कुल पाँच प्रमंडल हैं, जिसमें पलामू सबसे छोटा प्रमंडल है। ये उत्तरी पश्चिम प्रमंडल है और ये ग, ये जो गढ़वा है इसमें आपका यूपी, यूपी जो राज्य है ये गढ़वा जिला से सटा हुआ राज्य है। ठीक है, पलामू प्रमंडल की एक खास बात यह है कि इसकी जो मुख्यालय है वो मेदिनीनगर है। मेदिनीनगर डाल्टनगंज में इसकी मुख्यालय है। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे पलामू एवं लातेहार में खेरवार जनजाति को, कौन सी जनजाति को? खेरवार जनजाति को। पलामू एवं लातेहार में खेरवार जनजाति को अठारह हजार से अठारह हजारी के नाम से जाना जाता है। कहाँ जाना जाता है? पलामू एवं लातेहार में इस जनजाति को खेरवार जनजाति या खरवार जनजाति को अठारह हजारी के नाम से जाना जाता है। खेरी झार से आने के कारण इनका नाम खेरवार हुआ। इनका नाम खेरवार कैसे हुआ? ये खेरी झार से आए थे। कहाँ से आए थे? खेरी झार से आने के कारण इनका नाम क्या हो गया? इनका नाम हो गया खेरवार हो गया। जनजाति का संबंध द्रविड़ प्रजाति समूह से है। अब देखिए, मैं आपको पहले बता चुका हूँ कि मोस्टली जो है प्रोटो ऑस्ट्रोलाइट से संबंधित रखते हैं। कौन से प्रजाति समूह से रखते हैं? प्रोटो ऑस्ट्रोलाइट से। लेकिन यहाँ पे खेरवार जनजाति है या खरवार जनजाति है, वो द्रविड़ प्रजाति समूह से संबंधित है। कौन से प्रजाति समूह से? ये इंपॉर्टेंट है और ये आपको याद रखना है कि द्रविड़ प्रजाति समूह से कौन सी जनजाति है? खरवार जनजाति है। खरवार की चार प्रमुख उपजातियाँ है। खरवार की चार प्रमुख उपजातियाँ है, ये याद रख लीजिए, भोक्ता, मांझी, रावत और महतो। भोक्ता, मांझी, रावत और महतो। ठीक, इसको ऐसे याद रख लीजिए, भोरा भोरा मांझी भोरा मांझी महतो। ठीक है, या ऐसे याद रख लीजिए, चार है तो भोक्ता, रावत, मांझी, महतो, इस तरह से याद रख लीजिए। या भोराम, भोराम तो माँ से हो गया महतो, मांझी, रा से रावत, भा से भोक्ता, ये ये हो गया चार प्रमुख उपजातियाँ। ठीक है, तो कितनी जनजाति है? भोक्ता, मांझी, रावत और महतो। ये हो गया भाषा जो है खेरवारी। खेरवारी इनके क्या है? भाषा है। इनकी भाषा क्या है? खेरवारी है, जो कि ऑस्ट्रिक भाषा परिवार से संबंधित है। कौन सी भाषा परिवार से है? ऑस्ट्रिक भाषा परिवार से संबंधित है। कौन सी इसकी भाषा है? खेरवार की भाषा कौन सी है? खेरवार की भाषा है खेरवारी। कौन सी भाषा है? खेरवार की भाषा होगी खेरवारी। लेकिन वर्तमान में ये सामान्यतः हिंदी बोल लेते हैं। ये वर्तमान में खेरवारी नहीं बोलते हैं, वर्तमान में ये खेरवार लोग जो है, जो पलामू प्रमंडल में जि, जिनका निवास स्थान ज़्यादा है, वहाँ देखिएगा कि वह ज़्यादातर हिंदी ही बोलते हैं, यानी कि वे खेरवार भाषा का आजकल प्रचलन में नहीं है, तो ये खेरवार भाषा नहीं बोलते हैं। ठीक है, या वीर एवं लड़ाकू जनजाति है। देखिएगा पलामू के जो लोग होते हैं ना, वो बिल्कुल वीर होते हैं, यानी बहुत ही अपने आप को पावरफुल दिखाते हैं और लड़ाकू जनजाति के होते हैं, बहुत ही लड़ाई करते हैं। ठीक है, तथा सत्य बोलने को अपने गुण के कारण इनकी विशेष पहचान है, तथा ये हमेशा सोचते हैं कि ये सत्य बोलते हैं। ठीक है, तो सत्य बोलने के अपने गुण हैं, इनके कारण इनकी विशेष पहचान है। ये सोचते हैं कि ये हमेशा सच ही बोलते हैं और इसी के नाम से इससे इन्हें सब जानते हैं, खेरवार। ठीक है, ये अपने आप को बहुत ही पराक्रमी, लड़ाकू समझते हैं, अपने आप को बहुत ही श्रेष्ठ समझते हैं। देखिए कि ये बहुत ही लड़ाकू किस्म का होते हैं। कभी आप पलामू में जाइएगा तो वहाँ आपको मिलेगा, आपको इस तरह के लोग मिलेंगे कि जो अपने आप को बहुत ही श्रेष्ठ दिखाएंगे और बहुत ही लड़ाकू स्वभाव के रहते हैं। ठीक है, घरवार खरवारों में घुम घुमकरिया युवागिरी जैसे संस्था नहीं पाई जाती है।
खरवारों में क्या होता है, जैसे युवागिरी आप देख रहे थे, जितने भी हमारे जनजाति थी उसमें खरवार जनजाति में युवागिरी जैसी समस्या नहीं पाई जाती है, कोई संस्था नहीं है। युवागिरी जैसे कोई संस्था नहीं है कि यहाँ पे 10-12 साल की लड़कियाँ लड़कियाँ यहाँ पे बालक प्रवेश करें और शादी के तक यहाँ पे बने रहें। तो इस तरह से पलामू के लोगों में इस तरह का कल्चर देखने को नहीं मिलता है, ठीक है। इस तरह के कल्चर यहाँ पे पलामू प्रमंडल में इस तरह से नहीं मिलता है। अब पितृसत्तात्मक परिवार होता है। ये परिवार कैसा होता है? पितृसत्तात्मक यानी पीढ़ी दर पीढ़ी किसका वंश चलता आता है? पिता का वंश ही चलते आता है। पीढ़ी दर पीढ़ी जो इनका वंश चलते आता है वह पिता का वंश चलते आता है, ठीक है। खरवार जनजाति बाल विवाह को श्रेष्ठ माना जाता है। इनमें कौन सा विवाह होता है? ज़्यादातर श्रेष्ठ विवाह हो जाता है। बाल विवाह यानी बचपन में ही विवाह हो जाता है। विधवा पुनर्विवाह यानी कि आप देखिए कि जब विधवा कोई महिला होती है, ठीक है, इसका जब पुनर्विवाह हो जाता है, इसका विवाह कब हो जाता है? पुनर् हो जाता है, यानी फिर से हो जाता है इसका विवाह, तो ये हो जाता है सगाई। इसे क्या बोलते हैं? सगाई। ये आसानी से याद हो जाएगा क्योंकि सगाई जो है बहुत ही कॉमन वर्ड है। ग्राम पंचायत कहाँ होती है? ग्राम पंचायत बैठकी होती है। ग्राम पंचायत प्रमुख होता है मुखिया या बेगा। ग्राम पंचायत जो बैठक होता है ग्राम पंचायत, उसे हम क्या बोलते हैं? बैठकी बोलते हैं। उसे क्या बोलते हैं? बैठकी बोलते हैं। और ग्राम पंचायत का जो प्रमुख होता है ना, उसे मुखिया या बेगा कहते हैं। उसे मुखिया या बेगा होता है, ठीक है। चार गांव को पंचायत को क्या बोलते हैं? चार गांव की पंचायत को चट्टी, यानी चार गांव की जो पंचायत है उसे चट्टी, पांच गांव की पचोरा, ठीक है। और सात गांवों की जो पंचायत होती है उसे क्या बोलते हैं? उसे बोलते हैं सतोरा, ठीक है। यानी यहाँ पे आप देखिए कि पांच गांव के होते हैं पचोरा, सात गांव का होता है सतोरा और चार गांव का होता है चट्टी। ये इनके पंचायत का नाम है, ठीक है। प्रमुख पर्व के बारे में देख लेते हैं। तो प्रमुख पर्व होता है इनमें सरहुल होता है, सोहराई होता है, जितिया होता है, दुर्गा पूजा, दीपावली, रामनवमी, फागू। यह बहुत ही कॉमन पर्व है जो हिंदुओं के द्वारा भी मनाया जाता है। ये पर्व, ये है सरहुल है, बा पर्व भी है, इसे कहते हैं संथालों के द्वारा। तो सोहराई हो गया, सोहराई हो गया दिवाली के वक्त एक रात पहले सोहराई बनाया जाता है, ठीक है। सोहराई, सॉरी, सोहराई जो ये त्यौहार है ये दिवाली को ही सोहराई बोला जाता है। जितिया जो होता है, जितिया जो महिलाओं द्वारा उपवास किया जाता है अपने बच्चों की लंबी उम्र के लिए, ठीक है। दुर्गा पूजा, दीपावली, रामनवमी, भागो आदि। यह जनजाति सत्य है तो अपनी सभी बलि कुछ सभी कुछ बलिदान करने के लिए प्रसिद्ध है। खरवार जो है अपने आप को बहुत ही राजा सत्यवादी हरिश्चंद्र समझते हैं, ठीक है। तो ये सत्य के लिए अपने सब कुछ बलिदान करने के लिए प्रसिद्ध है। इनकी मुख्य पेशा क्या है? कृषि है। अब सब प्रमुख देवता के बारे में चर्चा करते हैं। सर्व प्रमुख देवता जो है वो है सिंह बोंगा, सिंह बोंगा है, ठीक है।
वार करेगा, खरवार तो किससे करेगा? सिंह से करेगा, अपना अपना सिंह से करेगा तो सिंह बोंगा हो गया, ठीक है। इस तरह से याद रख लीजिए। अन्य प्रमुख देवता है मुचुकरानी, दुर्गांगिनी, ठीक है। अन्य प्रमुख देवता क्या है? मचुकरानी। देखिए ये सब वर्ड जो है नाम याद करना बहुत ही डिफ़िकल्ट है, तो इस सबको आप ट्रिक बना लीजिए या कुछ भी कीजिए, लेकिन इसको तो आपको याद करना ही पड़ेगा। तो मुचुकरानी या दुर्गा दुर्गांगनी है, यानी दुर्गा समझिए कि दुर्गा जो देवी है इनकी प्रमुख देवी है, ठीक है, मचुकरानी या दुर्गनानी अथवा पछियारी, पछियारी, दुआरा पार, धरती माई, देवी चांडी, धरहा दक्षिणी। ये इंपॉर्टेंट नहीं है, इम्पोर्टेंट ये भी नहीं है, बस ये सर्वप्रमुख देवता कौन है, सिंह बोंगा, याद रख लीजिए, ठीक है। दुर्गांगनी याद रख लीजिए, ठीक है, कोई ज़रूरी नहीं है, इंपॉर्टेंट वैसे भी नहीं है। पाहन या बेगा की सहायता से बलि चढ़ाई जाती है। पाहन जो होता है धार्मिक प्रधान होता है। देखिए पाहन जब भी आपसे पूछेगा कि एग्जाम में कि धार्मिक प्रधान, तो 90% केस में आप पाहन ही आप ऑप्शन में टिक कीजिएगा, क्योंकि पाहन ही धार्मिक प्रधान कहलाता है। पाहन का सहायक हो जाता है बेगा, ठीक है। तो बेगा और पाहन के सहायता से बलि चढ़ाई जाती है। घोर संकट या बीमारी के समय ये जनजाति ओझामती करता है। ओझामती यानी झाड़ फूक, झाड़ फूक करता है, ठीक है। तो झारखंड देखिए एक आदिवासी लोग का जगह है, तो झाड़ फूक ओझामती यहाँ पे कॉमन सी बात है। इनकी सुबह की नाश्ता लुकमा, दिन का भोजन बियारी, रात का भोजन कलेवा, ठीक है, रात का भोजन कलेवा। ये जनरल नॉलेज से याद रख लीजिए कि रात के भोजन का कलवा, कलवा बियारी जैसा आप बोलते हैं हिंदी में, तो कलवा जो है वह रात का भोजन, बियारी दिन का भोजन और सुबह का भोजन को लुकमा, लुकमा, ठीक है। चलिए सबसे प्रचलित जो विवाह है इनमें आयोजित विवाह है। सबसे प्रचलित जो विवाह है आयोजित विवाह है। आयोजित विवाह किन की है आप पता है? तो आयोजित विवाह उरांव लोग की भी सबसे प्रचलित विवाह है, ठीक है। तो आयोजित विवाह जो है ये आयोजन करके किया जाता है। इसमें क्या हो जाता है कि लड़का के द्वारा एक मध्यस्थ के द्वारा लड़की के यहाँ घर लड़की के घर जाया जाता है। एक मध्यस्थ के द्वारा लड़का पार्टी जो होता है वर जो होता है वधू के यहाँ जाता है, ठीक है। तो इसे बोलते हैं आयोजित विवाह। इसके अतिरिक्त सेवा विवाह, यानी सेवा करके अपने लड़की को क्या करना होता है कि लड़का के घर में जाके या लड़का को लड़के के घर में जाके जैसा भी हो सेवा करके विवाह किया जाता है। अपहरण विवाह मतलब उसका अपहरण करके किया जाता है। गोलट विवाह मतलब गोलट विवाह एक ऐसा विवाह होता है जैसे कि ये लड़का है और इसकी बहन है, ठीक है। तो लड़का जिससे शादी करता है, जिस लड़की से शादी करता है, उसका भाई, उसका जो लड़की का भाई है वो लड़का का भाई है इससे शादी कर लेगा, यानी कि अपने जीजा जी की बहन से शादी कर लेगा, ठीक है, अपने जीजा जी की बहन से शादी कर लेगा लड़की के भाई, मतलब समझ रहे हैं इंटरचेंज। यहाँ पे हो जा रहा है लड़की लड़ लड़का, ठीक है। अब लड़का लड़की का जो भाई है वो इधर हो जा रहा है, इंटरचेंज हो जा रहा है, गोलट हो जा रहा है, इसी को बोलते हैं गोलट विवाह, ठीक है। इसको समझा ली, समझ गए होंगे आप कि जिस तरह से जो लड़की का जो पति होता है, पति की जो बहन होती है, यानी उसका जो भी हो, तो आपस में ही एक ही रिलेटिव में आपस में शादी कर लेते हैं। चलिए, अब उतना इम्पोर्टेंट नहीं है। तो ऐसा माना जाता है कि रामगढ़ राज परिवार मृतक है, खेरवार है, ठीक है। रामगढ़ राज परिवार कौन सा है? रामगढ़ के राज की स्थापना बागदेव सिंह की थी। किसने की थी? अब देखिएगा, बागदेव सिंह की थी, ठीक है। तो बागदेव सिंह फिर यहाँ पे इसकी राजधानी जो थी सीसिया थी, फिर उर्दा बादाम, ठीक है। तो उर्दा में फिर थी आपका हेमंत, सॉरी उर्दा में था, फिर बादाम में हेमंत था, फिर इचाक, फिर पद्मा। तो इस तरह से इसमें भी रामगढ़ के राज्य की भी जो स्थापना हुई थी, तो इस तरह से काफ़ी ये इसमें भी विवादित थी और ये काफ़ी ये लड़ाकू स्वभाव के थे, ठीक है। तो ये खेरवार जाति से संबंधित है। तो खेरवार जाति यहाँ पे इतना ही आपको जानना है, इसमें कुछ जानने जैसी बात नहीं है। इसमें ये बस इम्पोर्टेंट बात यही है कि सात से बारह गांव को क्या बोलते हैं, चार गांव को, पाँच गांव के पंचायत को पंचायत, सात गांव के सतोरा, ठीक है। उसके बाद इम्पोर्टेंट यहाँ है मचुकरनी, दुर्गांगनी, ठीक है। फिर ये आयोजित विवाह, ठीक है। उसके बाद फिर यहाँ पे आपको इम्पोर्टेंट है कि चार ये पूछेगा कि कितने उपजातियाँ में विभाजित है, बस चार, ये इम्पोर्टेंट है। पलामू लातेहार में अठारह हज़ार ही बस चार उपजातियाँ में है। और उपजातियाँ का नाम याद रख लीजिए कौन कौन सी है, भोक्ता है, मांझी है, रावत है, महतो। एम एम भाग रा, भोक्ता, रावत, मांझी, महतो, ठीक है, चार है, बस याद रख लीजिए। तो ये खरवार से इतना ही था। बाकी अगर और भी इसमें जनजातियाँ भी बहुत सारी जनजातियाँ हैं, किक करके सारी वीडियो अपलोड होगी। तो बहुत बहुत धन्यवाद।